सभी किसान भाइयों को राम राम, नमस्कार। आज की जो हमारी वीडियो होगी वो कांकरेज बुल्स के बारे में हमारी पहली ही वीडियो है हमारे चैनल के ऊपर। लेकिन इससे पहले हम लोगों ने जो सारी ही वीडियोस बनाई हैं वो मेनली गिर और जाफराबादी बुल्स के ऊपर ही है। और सारे ही सीमेन स्टेशन जो है वो अब हमने ज़्यादातर कवर कर लिए हैं गिर और जाफराबादी के बारे में। तो अगर उनकी वीडियो आपको देखनी है तो मेरे चैनल पर आपको मिल जाएगी। और अब जब हमारे गिर और जाफराबादी बुल्स के ज़्यादातर सीमेन स्टेशन हमने कवर कर लिए हैं तो अब हम बात करेंगे कांकरेज बुल्स के बारे में। तो सबसे पहले तो मुझे माफ़ कर देना जिन जिन लोगों को कांकरेज बुल्स की वीडियोस देखती, देखनी थी, लेकिन जो गिर के जो वीडियोस है वो उनके फैंस ज़्यादा हैं हमारे चैनल के ऊपर, तो वो लोग बार बार मुझे गुजारिश करते रहते हैं कि गिर के बारे में ही वीडियो बनाते रहें, तो उसके कारण जो कांकरेज की वीडियो है वो थोड़ी सी लेट हो गई। लेकिन कोई नहीं, आज हम जो है वो कांकरेज बुल्स के बारे में बात करेंगे। तो चलिए आज का वीडियो हम शुरू करते हैं, लेकिन इससे पहले बता दूं, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करके जाना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लेना, क्योंकि मैं ऐसे ही सीमेन स्टेशन के जो वीडियोस है वो अपने चैनल के ऊपर लाता रहता हूँ। और आज हम एक ही वीडियो में कांकरेज जो बुल्स हैं वो GLDB के हो, SAG के हो या फिर अमूल के हो, इन तीनों ही सीमेन स्टेशन के कांकरेज बुल्स आज हम एक ही वीडियो में डिस्कस करेंगे, क्योंकि सिर्फ पंद्रह बुल्स या फिर पंद्रह से भी कम बुल्स हैं इन तीनों ही सीमेन स्टेशन को मिलाकर। मेनली तो GLDB में नौ बुल हैं कांकरेज के, तो उसके बारे में हम पहले बात करेंगे, उसके बाद में SAG और उसके बाद में हम बात करेंगे अमूल के कांकरेज बुल्स के बारे में। आइए बात करते हैं हमारा GLDB के सबसे पहले कांकरेज बुल की। उसकी आप फोटोग्राफ अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, जिसका नाम है शंकर। शंकर का आप बॉडी स्ट्रक्चर और हम्प प्लेसमेंट जो है वो देख सकते हैं, काफ़ी बढ़िया हम्प प्लेसमेंट है। और अगर इसकी डिटेल के बारे में हम बात करें तो बाईस सात दो हज़ार सोलह इसकी डेट ऑफ बर्थ है और इसकी जो माँ है उसका मिल्क रिकॉर्ड है तीन हज़ार नौ सौ चौवालीस के जी। काफ़ी अच्छा मिल्क रिकॉर्ड है, चार हज़ार के आसपास मिल्क रिकॉर्ड है। और अगर इसके बाप के बारे में हम बात करें तो इसके बाप का नंबर यहाँ पर लिखा हुआ है जो कि है दस उनतीस और इसे जो है वो LRS फार्म दांतीवाड़ा से लाया गया है। अब LRS का पूरा मतलब होता है लाइवस्टॉक रिसर्च स्टेशन, जो कि दांतीवाड़ा गांव में है और बनासकांठा ज़िले में वो पड़ता है। और इसे जो है वो SDAU यानी कि सरदार कृषि यूनिवर्सिटी जो है वो उसे चलाती है, एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के अंडर ये फार्म जो है वो पूरा चलता है। वहीं से ज़्यादातर जो बुल्स है GLDB के वो आप देखोगे आ नौ में से तीन ही बुल्स हैं जो कि शायद बाहर से लाए गए हैं, बाकी सारे ही बुल्स LRS फार्म से ही लाए गए। और अब है हमारा GLDB का दूसरा कांकरेज बुल, उसे भी आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। और अगर इसकी डिटेल के बारे में हम बात करें तो इसका जो नाम है वो है रुद्र और इसे भी जो है वो LRS दांतीवाड़ा से ही लाया गया है। डेट ऑफ बर्थ जो है वो है उसकी उन्नीस छः दो हज़ार सोलह। तीन हज़ार पाँच सौ छियानवे के जी इसकी माँ का मिल्क रिकॉर्ड है, तीन हज़ार छः सौ के आसपास मिल्क रिकॉर्ड है। इसका भी काफ़ी अच्छा मिल्क रिकॉर्ड है। और इसका जो बाप है उसका नाम है नौ सत्तावन नंबर।
और अब है GLDB का तीसरा कांकरेज बुल अपनी स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं, जिसका नाम है ओमकार। ओमकार को भी जो है वो एल आर एस दांतीवाड़ा से ही लाया गया है और इसकी डेट ऑफ बर्थ है अठारह पाँच दो हज़ार सोलह। ज़्यादातर जो है वो 2016 की ही डेट ऑफ बर्थ वाले बुल हैं और एल आर एस से ही लाए गए हैं। और इसकी माँ का जो मिल्क रिकॉर्ड है वो तीन हज़ार पाँच सौ के आसपास है, तीन हज़ार चार सौ पंचानवे के जी आप देख सकते हैं। और इसका जो बाप है वो है आठ अड़तीस। और अब आप जो है वो आठ अड़तीस बुल की फोटोग्राफ भी अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, जो कि L R S farm Dantiwada से है। और अगर आठ अड़तीस बुल की डिटेल के बारे में हम बात करें तो पाँच छः दो हज़ार आठ उसकी डेट ऑफ बर्थ है। और आठ अड़तीस की जो माँ है उसका उसका नंबर है निन्यानवे चौंसठ। और निन्यानवे चौंसठ का जो मिल्क रिकॉर्ड है वो है तीन हज़ार पाँच सौ सतासी लीटर में है, के जी में नहीं है यहाँ पर। और इसका जो बाप है वो है एक अट्ठाईस। और एक अट्ठाईस की माँ जो है उसका भी मिल्क रिकॉर्ड यहाँ पर लिखा हुआ आप देख सकते हैं, जो कि है तीन हज़ार दो सौ लीटर। और आप देख सकते हैं ओमकार बुल की जो माँ है उसका मिल्क रिकॉर्ड कितना अच्छा है और उसका जो बाप है उसकी माँ का मिल्क रिकॉर्ड भी काफ़ी अच्छा है। और उसके बाप के बाप की माँ का भी मिल्क रिकॉर्ड जो है वो तीन हज़ार के प्लस है, यानी कि काफ़ी अच्छा मिल्क रिकॉर्ड है इसकी पूरी पेडिग्री में। और इनके बच्चों में भी जो है वो मिल्क रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा हो सकता है। और वैसे भी एल आर एस जो है उनका काम काफ़ी बढ़िया है कांकरेज के ऊपर, खासकर अब जो मिल्क कांकरेज है, बनास कांकरेज जिसे हम कहते हैं, तो उनके ऊपर एल आर एस फार्म का काफ़ी बढ़िया काम किया है उन्होंने पिछले कई सालों से। और अब आप हमारा अगला GLDB का कांकरेज बुल देख सकते हैं, वाइट रंग में है, सफ़ेद रंग में है। और अगर इसकी डिटेल के बारे में हम बात करें तो इस बुल का नाम है नटराज और सत्ताईस छः दो हज़ार सोलह इसकी डेट ऑफ बर्थ है। तीन हज़ार नौ सौ अठारह के जी इसकी माँ का मिल्क रिकॉर्ड है और आठ पैंतीस इसका जो बाप है उसका नंबर है। और इसे भी जो है वो एल आर एस फार्म से ही लाया गया है। और एक चीज़ आप देखिए कि गिर में जो मिल्क रिकॉर्ड है वो काफ़ी ज़्यादा कम है, लेकिन कांकरेज में आप देखिए सारे ही बुल्स में जो तीन हज़ार पाँच सौ, तीन हज़ार सात सौ के प्लस ही है मिल्क रिकॉर्ड। लेकिन गिर के जो GLDB के बुल्स हैं उनमें कई सारे ऐसे भी बुल्स हैं जिनमें दो हज़ार, दो हज़ार पाँच सौ के आसपास भी मिल्क रिकॉर्ड है। इसलिए आप देख सकते हैं कांकरेज में ज़्यादा मिल्क है, जबकि मिल्क ब्रीड जो है वो हम गिर को मानते हैं। और अब आप जो है वो आठ पैंतीस की फ़ोटोग्राफ देख सकते हैं, जो कि नटराज बुल का बाप है। और इसकी डिटेल भी यहाँ पर इंग्लिश और गुजराती दोनों में ही लिखी हुई है, जैसे कि सत्ताईस पाँच दो हज़ार आठ इसकी डेट ऑफ बर्थ है। दो हज़ार नौ सौ चौंतीस के जी आठ पैंतीस बुल की माँ का मिल्क रिकॉर्ड है। और आठ पैंतीस बुल का जो बाप है उसकी माँ का मिल्क रिकॉर्ड भी आप देख सकते हैं तीन हज़ार के प्लस है, यानी कि काफ़ी अच्छा मिल्क रिकॉर्ड है इसमें भी। अब चलते हैं हमारे अगले GLDB के कांकरेज बुल की तरफ, तो उसका नाम है देवेश। देवेश की फ़ोटो आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। और अगर इसकी डिटेल के बारे में हम बात करें तो पंद्रह एक दो हज़ार सोलह इसकी डेट ऑफ बर्थ है। तीन हज़ार छियासी के जी इसकी माँ का मिल्क रिकॉर्ड है। आठ तीस इसके बाप का नंबर है। और इसे भी जो है वो एल आर एस फार्म यानी कि दांतीवाड़ा से ही लाया गया है, जो कि एक कृषि यूनिवर्सिटी के अंडर है, एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी आप कह सकते हैं इंग्लिश में।
और अब आप जो है वो आठ तीस नाम के बुल की भी फोटोग्राफ अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। उसकी डिटेल जो है उसके बारे में अगर हम बात करें तो सात पाँच दो हज़ार आठ उसकी डेट ऑफ बर्थ है। तीन हज़ार नौ सौ छियालीस के जी उसकी माँ का मिल्क रिकॉर्ड है और उसका जो बाप है उसकी माँ का मिल्क रिकॉर्ड है दो हज़ार आठ सौ पिचासी के जी। फिर आगे बढ़ते हैं हमारे अगले GLDB के बुल की तरफ, तो उसे भी आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। इसका बॉडी स्ट्रक्चर आप देख लीजिए, काफ़ी बढ़िया बॉडी स्ट्रक्चर है इस बुल का। इसका नाम है दक्ष और दक्ष की डिटेल के बारे में अगर हम बात करें तो ग्यारह एक दो हज़ार सोलह इसकी डेट ऑफ बर्थ है। इसे भी L R S farm Dantiwada से ही लाया गया है और इसकी जो माँ है उसका मिल्क रिकॉर्ड है चार हज़ार एक सौ बारह के जी और इसका जो बाप है उसका नाम है माणिक। माणिक की फ़ोटोग्राफ मैंने काफ़ी कोशिश की लेकिन मुझे नहीं मिल पाई है। और अब आप देख सकते हैं हमारा अगला GLDB का बुल जो कि LRS से नहीं है, सिर्फ एक या दो ही बुल है जो कि LRS फार्म से नहीं है और इसका नाम है बलवान। बलवान की डिटेल के बारे में अगर हम बात करें तो तेईस दस दो हज़ार पंद्रह इसकी डेट ऑफ बर्थ है। दो हज़ार आठ सौ पाँच के जी इसकी माँ का मिल्क रिकॉर्ड है और इसका जो बाप है वो है गोवर्धन और गोवर्धन जो है वो LRS फार्म दांतीवाड़ा से है, यानी कि ये LRS फार्म से नहीं है लेकिन 50% ब्लड इसमें फिर भी LRS का ही है। और बलवान बुल को जो है वो श्रीमती माणिकबा विनय विहार गौशाला अडालज से लाया गया है। और आप अगला हमारा बुल देख सकते हैं GLDB का कांकरेज बुल जिसका नाम है अनिकेत। अनिकेत की डिटेल के बारे में अगर हम बात करें तो अट्ठाईस पाँच दो हज़ार सोलह इसकी डेट ऑफ बर्थ है। तीन हज़ार दो सौ चालीस के जी इसकी माँ का मिल्क रिकॉर्ड है और इसका भी जो बाप है वो है गोवर्धन। सेम बुल का बाप आप देख सकते हैं, हमने जो अभी अभी देखा उसका भी बाप गोवर्धन ही था और इसे भी जो है वो श्रीमती माणिकबा विनय विहार गौशाला अडालज से ही लाया गया है। और अब है GLDB का लास्ट कांकरेज बुल जो कि काले रंग में है, आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, जिसका नाम है आदि। और आदि की डिटेल के बारे में अगर हम बात करें तो चार सात दो हज़ार सोलह उसकी डेट ऑफ बर्थ है। चार हज़ार नौ सौ के आसपास उसकी माँ का मिल्क रिकॉर्ड है और दस उनतीस उसके बाप का नंबर है और इसे भी जो है वो LRS फार्म दांतीवाड़ा से ही लाया गया है। दस उनतीस की फ़ोटोग्राफ जो है वो मुझे कहीं से नहीं मिल पाई है, इसलिए मैंने यहाँ पर नहीं लगाई हुई है। तो यहाँ पर हमारे जो GLDB के कांकरेज बुल्स है वो सारे ही हमने कवर कर लिए हैं और अब जो हम बात करेंगे वो होंगे SAG बिडाज फार्म के कांकरेज बुल्स। SAG को आप साबरमती आश्रम गौशाला भी बोल सकते हैं। SAG में सिर्फ दो ही बुल हैं जो कि अभी भी वेबसाइट पर दिखा रहे हैं, बाकी सारे पुराने बुल्स के फोटोग्राफ मैंने ढूंढने की कोशिश की लेकिन मुझे नहीं मिल पाए हैं। अगर मुझे मिल जाएंगे तो मैं अलग से एक वीडियो आपको डाल दूंगा, लेकिन अभी जो दो बुल्स वेबसाइट के ऊपर दिखा रहे हैं उनकी आप फोटोग्राफ अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। जिसमें कि पहला जो बुल है उसे आप देख सकते हैं SAG के जे दस हज़ार आठ उसका नंबर है। और अगर हम दस हज़ार आठ बुल की डिटेल के बारे में बात करें तो तेरह बारह बारह उसकी डेट ऑफ बर्थ है और उसकी माँ जो है उसका आईडी नंबर यहाँ पर लिखा हुआ आप देख सकते हैं। चार हज़ार चार सौ पाँच के जी उसकी माँ का मिल्क रिकॉर्ड है और चार के आसपास फैट परसेंटेज भी है। और इसका जो बाप है उसका नाम है D S U K zero बारह नंबर का कांकरेज बुल, जिसका कि माँ का मिल्क रिकॉर्ड जो है वो है चार हज़ार तीन सौ के जी।
और अब आप दूसरा एस का बुल देख सकते हैं, जिसका की नंबर है दस हज़ार नौ। और अगर इसकी डिटेल के बारे में हम बात करें तो ग्यारह तीन दो हज़ार पंद्रह इसकी डेट ऑफ बर्थ है। इसकी माँ का आईडी नंबर भी आप यहाँ पर लिखा हुआ देख सकते हैं। तीन हज़ार चार सौ चौबीस के जी इसकी माँ का मिल्क रिकॉर्ड है। और इसका भी जो बाप है वो उसका नंबर यहाँ पर लिखा हुआ है डी एस यू के ज़ीरो पच्चीस। अब डी एस यू का मतलब होता है दामा सीमेंट प्रोडक्शन यूनिट, जो कि बनास डेयरी चलाती है। और डी एस यू का ये बुल है, यानी कि दामा सीमेंट प्रोडक्शन यूनिट का ही ये बुल है के जीरो पच्चीस नंबर का। उसकी भी जो फोटोग्राफ है वो आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं और सारी जानकारी उसकी जो है वो भी आप नीचे स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। जैसे कि के जीरो पच्चीस का जो बाप है उसका नाम है कार्तिक और तीन हज़ार एक सौ छिहत्तर के जी जो है वो उसकी माँ का मिल्क रिकॉर्ड है। तो यहाँ पर हमारे एस के जो कांकरेज बुल्स है वो यहाँ पर ख़त्म होते हैं और अब हम जो बात करेंगे वो करेंगे अमूल के कांकरेज बुल्स के ऊपर। सबसे पहला जो अमूल का कांकरेज बुल है उसे आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। काफ़ी बढ़िया बॉडी स्ट्रक्चर है, आप देख सकते हैं। और इसका जो नंबर है वो है दो सौ एक ए के एन ज़ीरो जो है वो उसका आईडी नंबर है, आप याद रख सकते हैं क्योंकि सीमेंट स्टोर में यही लिखा हुआ आता है। और अगर इसकी डिटेल के बारे में हम बात करें तो सत्ताईस दस दो हज़ार सत्रह इसकी डेट ऑफ बर्थ है और इसकी माँ का आईडी यहाँ पर लिखा हुआ है तीन हज़ार एक सौ ग्यारह के जी इसकी माँ का मिल्क रिकॉर्ड है। और इसका जो बाप है वो दामा सीमेंट स्टेशन से ही है, आप देख सकते हैं, जिसका की नंबर है के इकतीस। के इकतीस बुल की जो माँ है उसका भी मिल्क रिकॉर्ड आप देख सकते हैं तीन हज़ार आठ सौ चौबीस के जी, काफ़ी अच्छा मिल्क रिकॉर्ड है। और इसे जो है वो बनास डेयरी वालों के पास से ही अमूल वाले खरीद कर लाए हैं। के इकतीस की जो फोटोग्राफ है वो मैंने काफ़ी ढूंढने की कोशिश की लेकिन मुझे नहीं मिल पाए है। अमूल के जो दोनों ही बुल्स है वो दोनों ही बुल्स के इकतीस बुल के ही बेटे हैं। और अब आप अगला अमूल का बुल देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर, यह भी के इकतीस का ही बेटा है, 202 इसका आईडी नंबर है। और अगर इसकी डिटेल के बारे में हम बात करें तो सोलह बारह दो हज़ार सत्रह इसकी डेट ऑफ बर्थ है और इसकी जो माँ है उसका मिल्क रिकॉर्ड है तीन हज़ार तीन सौ सड़सठ के जी। और इसका जो भी जो बाप मैंने आपको अभी बताया के इकतीस ही है। मुझे अगर फ़ोटो मिल जाएगी कहीं से के इकतीस की तो मैं जो है वो कम्युनिटी पोस्ट में डाल दूंगा। इसलिए अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लेना, क्योंकि जब भी मुझे कोई वीडियो फ़ोटो जो है वो वीडियो बनाते समय नहीं मिलती है तो मैं ऐसे ही कम्युनिटी पोस्ट में आप सभी के साथ शेयर करता रहता हूँ। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।